बच्चों, आज हम लोग geography का चैप्टर थ्री जल संसाधन पढ़ने जा रहे हैं। इस चैप्टर में हम लोग पढ़ेंगे जल, जल संसाधन कैसे होता है और जल का संरक्षण कैसे करते हैं, उसका बांध बनाकर, बहुउद्देशीय परियोजना बनाकर या फिर वर्षा के जल को दोबारा उपयोग में कैसे लाते हैं, ये सारे चीज़ हम लोग जल संसाधन अध्याय के अंदर पढ़ेंगे। ठीक है बच्चों, तो सबसे पहले हम जानते हैं जल के बारे में। जल क्या है? जल एक नवीकरणीय योग्य संसाधन है। नवीकरणीय योग्य संसाधन किसे कहते हैं? तो वैसे संसाधन जिनके स्रोतों का क्षय नहीं होता है, बल्कि जिनके स्रोतों का पुनः भरण होता है, उसे क्या कहते हैं बच्चों? उसे नवीकरणीय योग्य संसाधन कहते हैं। आइए हम इसे एक एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। जैसा कि आप जानते हैं, सूर्य की किरणों के कारण नदी, नाला और तालाबों का पानी वाष्पीकृत होकर ऊपर उठता है और संघनन प्रक्रिया के बाद वहाँ पे बादल का निर्माण होता है। बादल के निर्माण होने के पश्चात वर्षा की बूंदों में वह दोबारा से पृथ्वी पर आकर नदी, नाला और तालाबों में भर जाता है। तो यहाँ आपने देखा कि जो पानी का स्रोत है, जल का स्रोत है, नदी, नाला और तालाब, उसका स्रोतों का क्षय नहीं हुआ, वह दोबारा उसका पुनर्भरण हुआ कि कैसे वह वाष्पित होकर ऊपर गया और दोबारा वर्षा की बूंदों में आकर हमारे नदी, नाले और तालाबों में भर गया। तो इस प्रकार से हम यहाँ पे जानते हैं कि जो जल है वह एक नवीकरणीय योग्य संसाधन है। ठीक है बच्चों, और हमें पता है कि हमारी जो पृथ्वी है इस पे बहुत ही ज़्यादा पानी है। अगर हम इसे मात्रा में बात करें तो इसका तीन बटा चार भाग जल से भरा हुआ है। अगर हम इसे चार भागों में बांटते हैं तो इसके सिर्फ एक भाग को छोड़ दें तो बाकी तीन भागों पर जल मिलेगा आपको। ठीक है बच्चों, तो इतना सारा जल है, परंतु ये सारा जल क्या हमारे उपयोग करने योग्य है? जी नहीं, क्योंकि अगर ये पूरे जल की हम बात करें, यानी कि मात्रा में बात करें, तो बहुत अधिक मात्रा में जो जल है वह लवणीय जल है, जिसे कि हम लोग 96.5% मान सकते हैं। यह वैसा जल है जो कि लवणीय है, इसे हम आसानी से अपने दैनिक जीवन में उपयोग नहीं कर सकते हैं। सिर्फ 2.5% ही जल वैसा जल है जिसे हम लोग आसानी से उपयोग कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि ये जो 2.5% जल है यह अलवणीय जल है और अलवणीय जलों का उपयोग हम आराम से अपने दैनिक जीवन में कर सकते हैं, जबकि जो लवणीय जल है उसका उपयोग करना बहुत ही मुश्किल है बच्चों। ठीक है, अब ऐसा अनुमान लगाया गया है कि भारत में दो हज़ार बीस हज़ार दो हज़ार पच्चीस तक, भारत में 2025 तक 20 करोड़ जो आबादी है उसे जल की कमी से जूझना पड़ेगा। आप सोच रहे होंगे कि इतना तो जल था, तो फिर भी हमारे देश में 20 करोड़ आबादी को जल की कमी से क्यों जूझना पड़ेगा? का सिर्फ 2.5% ही जो जल है उसे हम उपयोग करने योग्य है हमारे। ठीक है बच्चों, हमारा जो अगला टॉपिक है बच्चों वह है जल दुर्लभता और जल संरक्षण एवं जल प्रबंधन की आवश्यकता। तो अभी आपने देखा कि जल होते हुए भी जल की हमारे पास कमी है, तो किन क्षेत्रों में कमी होगी? तो यह खासकर उन क्षेत्रों में हमारे पास जल की कमी होती है जहाँ पे वर्षा कम होती हो या फिर वैसे स्रोत जिनका पानी का जो लेवल हो, जैसे कि हम लोग भूगर्भित जल कहते हैं, जल जो भूमि के अंदर पाया जाता है, अगर उसका लेवल कम हो तो उन स्थानों में पानी की किल्लत यानी कि कमी महसूस की जाती है। तो आखिर ये क्या-क्या कारणों से वहाँ पे पानी की कमी हुई, हम उसके बारे में जानेंगे। तो बच्चों, पानी की जो कमी होती है वो कई कारणों से हो सकती है, जैसे कि बढ़ते हुए मांग में उपलब्धता की कमी। जैसे जैसे हमारा देश तरक्की कर रहा है, हमारी जनसंख्या बढ़ रही है, वैसे वैसे हमारी मांग बढ़ती जा रही है। परंतु जो पानी है हमारे देश में, जो हमारे उपयोग करने योग्य पानी है, अलवणीय जल है, उसकी मात्रा उस अनुपात में नहीं बढ़ पा रही है। एग्जाम्पल के लिए, पहले अगर हम हमारे देश में मान लेते हैं 10 लोग थे और यह 10 लीटर पानी का उपयोग करते थे, परंतु अगर यहाँ पे जनसंख्या 5 और बढ़कर 15 हो जाती है तो क्या अभी भी हम 10 लीटर ही जल का उपयोग करके अपना काम चला लेंगे? जी नहीं। क्यों? क्योंकि जैसे जैसे व्यक्ति बढ़े, उनकी आवश्यकताएं बढ़ी, पानी भी ज़्यादा लगेगा। ठीक है बच्चों, तो पहला क्या कारण है? बढ़ते हुए मांग में उपलब्धता की कमी। ठीक है बच्चों, उसके बाद बढ़ती जनसंख्या। जनसंख्या जैसे जैसे बढ़ेगी वैसे वैसे हमें पानी की कमी महसूस होती जाएगी। तीसरा है हमारा अतिशोषण। अतिशोषण जैसे कि जितने हमें पा-, जितना हमें पानी की आवश्यकता है उससे अधिक उसका उपयोग कर लेना। मान लेते हैं इन 10 व्यक्तियों को 10 लीटर ही पानी की आवश्यकता थी, परंतु यह 2 लीटर ज़्यादा उपयोग करते हैं, तो उससे क्या होगा बच्चों? पानी का अतिशोषण होगा और जल की कमी होगी। तीसरा है अधिक अनाज उगाना। आपको पता होगा खेती करने के लिए, अनाज उगाने के लिए हमें जल की आवश्यकता होती है, और यदि हम ज़्यादा अनाज उगाएंगे तो उसके लिए हमें अधिक जल की आवश्यकता होगी, तो इस कारण से भी जल की कमी होती है बच्चों। तीसरा है शुष्क ऋतु में भी खेती करना। वैसे ऋतु, वैसे ऋतु या फिर वैसे स्थानों में खेती करना जिन स्थानों में वर्षा कम होती हो या फिर जिनका भूगर्भीय जो जल है वह कम हो, वहाँ पे भी अगर खेती की जाती है तो भू पृथ्वी के भूगर्भ से पानी निकालकर अगर हम वहाँ पर खेती करेंगे तो उसका जो लेवल होगा, वाटर लेवल, वो और नीचे चला जाएगा। ठीक है बच्चों, तो उस कारण से भी जल की दुर्लभता या फिर जल की कमी होती है। हमारा अगला जो कारण है वह है औद्योगिकरण। जैसे जैसे भारत में औद्योगिकरण बढ़ता जा रहा है वैसे वैसे वहाँ पर जल की कमी भी होती जा रही है, क्योंकि उद्योगों में भी बहुत अधिक मात्रा में जल उपयोग होता है। सातवां है हमारा शहरीकरण। जैसे जैसे भारत में शहरीकरण बढ़ती जा रहा है वैसे वैसे जल की कमी होती जा रही है, क्योंकि शहरों के निर्माण में भी अधिक मात्रा में जल लगता है। बच्चों चलो अब हम बांध के बारे में पढ़ते हैं। क्या आप जानते हैं बांध क्या होता है? तो बांध जल को रोकने, दिशा देने या बहाव को कम करने के लिए खड़ी की गई एक बाधा है। बांध क्या है? बांध जल के मार्ग में खड़ी की गई एक बाधा है जो कि जल के बहाव को रोक सकता है, उसकी दिशा को परिवर्तित कर सकता है या फिर उसके बहाव को कम कर सकता है। यह क्या हुआ? बांध। इसे हम एक फिगर के थ्रू समझते हैं बच्चों। जैसे कि मान लो यहाँ दो पहाड़ दिया हुआ है जिनके बीच से नदी गुजरती है। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, एक नदी है जो बह रही है एक खास दिशा में, यह प्रवाहित हो रही है। अगर हम इसकी दिशा में अवरुद्ध यानी कि बाधा खड़ी कर दें तो क्या होगा, इसका जो पानी पहले एक दिशा में बह जा बह रहा था वह अब इसके पीछे में कहीं जमता चला जाएगा। ठीक है बच्चों, और क्या होगा, इसके पीछे एक बहुत बड़ा जलाशय का निर्माण हो जाएगा। तो आप यहाँ पे देखिए कि जब बांध बनता है तो जलाशय, झील अथवा जलभरण का निर्माण हो जाता है। ठीक है बच्चों, तो यह हुआ बांध। अब बांध को ही बहुउद्देशीय परियोजना कहा जाता है, परंतु बांध और बहुउद्देशीय परियोजनाओं में अंतर होता है। तो किस बांध को बहुउद्देशीय परियोजना कहेंगे? तो वैसे बांध जिनका उपयोग एक नहीं बल्कि अनेक कार्यों में किया जाए उसे हम लोग बहुउद्देशीय परियोजना कहते हैं। यानी कि जब यह बांध बनाया जाएगा तो इसका जो पानी यहाँ पे आएगा, इस पानी को हम लोग बहुत सारे कार्यों में उपयोग में लाएंगे तो वह बहुउद्देशीय परियोजना हो जाएगा। ठीक है बच्चों, तो इस जल का हम लोग किन किन कामों में उपयोग में ला सकते हैं? तो इस जल से हम लोग विद्युत का उत्पादन कर सकते हैं, इस जल से हम लोग सिंचाई का काम कर सकते हैं। इस जल को हम लोग किसी उद्योग में उपयोग में ला सकते हैं। इस जल का हम मनोरंजन के उपयोग में ला सकते हैं। इस जल में हम लोग आंतरिक नौचालन का कार्य कर सकते हैं। इतना ही नहीं, यदि हमें मछली पालन का भी कार्य करना हो तो यह जो जलाशय है हम उसमें मछली पालन का भी कार्य कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, यदि आपसे एग्जाम में पूछता है कि बहुउद्देशीय परियोजनाओं का लाभ बताएं तो बहुउद्देशीय परियोजनाओं के लाभ में भी हम इन पॉइंटों को लिख सकते हैं। ठीक है बच्चों, बहुउद्देशीय परियोजना के बहुत सारे लाभ हैं, जिसमें से बहुत ही इम्पोर्टेंट है वह है विद्युत का उत्पादन। यह आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसे जरूर ध्यान में रखें। बच्चों, अब हम जानेंगे बहुउद्देशीय परियोजनाओं से होने वाले हानि के बारे में, यानी कि बहुउद्देशीय परियोजनाओं से क्या-क्या नुकसान होता है। जिसमें पहला है हमारा नदियों पर बांध बनाने और उनका बहाव नियंत्रण करने से उनका प्राकृतिक बहाव में अवरुद्ध होता है, अवरुद्ध यानी कि बाधा उत्पन्न होती है, और जिसके कारण तलछट बहाव कम हो जाता है। इसे हम समझते हैं एग्जाम्पल के थ्रू। जैसा कि हमने जो बांध बनाया था, दोनों पहाड़ों के बीच में जो जल यानी नदी बह रही थी उसके बीच में हमने एक बाधा खड़ी कर दी, तो क्या हुआ, जो नदी पहले बह रही थी उसके रास्ते में हमने बाधा उत्पन्न कर दी। तो बच्चों मैं एक बात बता दूं आपको, जब नदियां बहती हैं उनकी जो धारा प्रवाह होती रहती है तो उसमें एक जैव विविधता पाई जाती है। ये जो जल लगातार बहते जा रहा है इसमें छोटे छोटे माइक्रो ऑर्गेनिज्म, सूक्ष्म जीवों का अपना आवास, अपना भोजन होता है। जब हम इसे यहाँ पे रोक देते हैं और जो यहाँ पे बहुत बड़ी जल मात्रा एकत्रित हो जाती है तो बहुत सारे ऐसे जीव हैं जो कि नहीं पनप पाते या फिर जिनकी मृत्यु हो जाती है। यह वैसे जीव होते हैं जो कि बहने वाले पानी में ही पाए जाते हैं, यानी कि जब तक पानी का बहाव बना रहेगा तब तक ही वैसे जीव जिंदा रह पाते हैं। तो क्या होता है, जब हम बांध बनाते हैं तो यहाँ पे बाधा उत्पन्न करते हैं और पानी का बहाव रुक जाता है, जिसके कारण वहाँ पे जो जीव पाए जाते हैं वो मर जाते हैं। और क्या होता है, जब यहाँ पे हमने बांध बनाया तो यहाँ बहुत सारा पानी जमा हो गया, तो पानी जमा होने के कारण जब पानी बह रहा था, लगातार बह जा रहा था, तो उसके साथ जो नीचे में मृदा होती है वो भी लुढ़कती चली जाती है, बहती चली जाती है। परंतु जब बांध बन जाता है तो वह लुढ़कना बंद हो जाता है, मृदाओं का भी बहाव रुक जाता है और वह उसकी तलछटी में, यानी कि जो पानी बह रहा था उसके नीचे में ही जम जाती है, रुक जाती है। उसके कारण बहुत सारे जीवों का विनाश हो जाता है, वो खत्म हो जाती है। ठीक है बच्चों, दूसरा है अत्यधिक तलछट जलाशय की तली पर जमा हो जाते हैं, जहां जल का अधिक चट्टानी हो जाता है, जिसके कारण जलीय जीव का आवास और भोजन में कमी आ जाती है। तो जब पानी बहता रहता है तो उसमें बहुत सारे जीवों का आवागमन होते रहता है, परंतु जब पानी रुक गई तो जो तलछट जो नीचे जम जाता है वह बहुत ही चट्टानी हो जाता है, बहुत ही कठोर हो जाता है। क्यों? क्योंकि जब यह पानी बह रहा था तो एक खास प्रकार का दबाव उसे आगे बढ़ा रहा था, परंतु जब यहाँ पे बांध बन गया तो बहुत सारा पानी एकत्रित हो गया, पानी के ऊपर पानी के ऊपर पानी, तो नीचे प्रेशर बनता जाता है, एक दबाव बनता जाता है, जिसके कारण तल तलछट जो है, जो उसका जो ज़मीन का निचला स्तर है वो बहुत ही चट्टानी हो जाता है, जिसके कारण वहाँ पे भोजन की कमी हो जाती है। ठीक है बच्चों, और उनका आवास भी खत्म हो जाता है, क्योंकि वे उन स्थानों पे ही पाए जाते हैं जहाँ पे नदी प्रवाह करते रहती है, नदी बहते रहती है। ठीक है बच्चों, आगे हम जानेंगे बाढ़ के मैदानों में बनाए जाने वाले बांध वहाँ पे मौजूद वनस्पति एवं मृदा यानी कि मिट्टी के मिट्टी को भी जल में डुबा देती है। जैसे कि हमने यहाँ पे एक बांध बनाया, तो बांध बनाने के बाद क्या होगा, यहाँ का पानी इसके पीछे के क्षेत्रों में जमा होते चला जाएगा। यदि इन पीछे के क्षेत्रों में बहुत सारे जीव जंतु पाए जाते होंगे तो सब जलमग्न हो जाएंगे, जल में डूब जाएंगे। ठीक है बच्चों, तो यह इसका एक हानि है बांध बनाने का। फिर है स्थानीय समुदायों का वृहद स्तर पर विस्थापन। जैसे कि हमने यहाँ जब बांध बनाया तो बांध बनाएंगे तो उसका पानी पीछे रुकता चला जाएगा, बढ़ता चला जाएगा, तो बहुत सारे क्षेत्रफल में यह पानी फैल जाता है। तो बहुत से ऐसे स्थानीय निवासी होते हैं जिनका वहाँ घर होता है, तो उन सभी को वहाँ से विस्थापित किया जाता है। विस्थापित का अर्थ होगा बच्चों, उन्हें यहाँ से हटाकर कहीं और निवास देना। तो बृहत स्तर पर स्थानीयों का विस्थापन होता है, यह भी बांध बनाने का एक नुकसान है। फिर है स्थानीय, फिर है भूकंप की संभावना। अब जैसा कि बच्चों जब हम बांध बनाएं तो उसके पीछे बहुत ज़्यादा पानी एकत्रित हो गया, तो जो बहुत ज़्यादा पानी जब एकत्रित होता है तो वह ज़मीन पर बहुत दबाव बनाता है, तो दबाव बनाने के कारण भूकंप की संभावना उन क्षेत्रों में बढ़ जाती है। मतलब कि उन क्षेत्रों में भूकंप आने की जो संभावना है वह अधिक होती है। बच्चों अब हम पढ़ेंगे बहुउद्देशीय नदी परियोजना के विरोध में आंदोलन। कुछ बहुउद्देशीय परियोजनाएं ऐसी होती हैं जिनके विरोध में आंदोलन किया जाता है।
एक आंदोलन जिसका आपने नाम सुना होगा वह है नर्मदा बचाओ आंदोलन। यह बहुत ही फेमस आंदोलन था। तो आखिर क्या कारण होते हैं जिनके कारण कुछ बहुउद्देशीय नदी परियोजनाओं का विरोध किया जाता है? आइए समझते हैं कुछ कारणों को। पहला हम लेते हैं स्थानीय समुदायों का विस्थापन। जब भी हम कोई बांध या बहुउद्देशीय नदी परियोजना का निर्माण करते हैं तो उसमें हम नदी जो धारा प्रवाहित होती है उसके मार्ग को अवरुद्ध करते हैं, उसके बीच में हम बाधा खड़ी करते हैं, जिस कारण उसके पीछे एक बड़ा सा क्षेत्र जलमग्न हो जाता है। ठीक है बच्चों, तो उन क्षेत्रों में जो समुदाय निवास करते थे उन्हें हमें विस्थापित करना पड़ता है। जो उन क्षेत्र में बहुत पहले से निवास करते थे, उनकी ज़मीन जायदाद, उनका व्यवसाय सब कुछ वहाँ था। अचानक से जब उन्हें वहाँ से छोड़कर जाना पड़ता है तो वो लोग कभी-कभी इन बहुउद्देशीय नदी परियोजनाओं का विरोध में आंदोलन करने लगते हैं। और दूसरा कारण है जैव विविधता का नष्ट होना। बहुत से ऐसे प्राकृतिक प्रेमी हैं, जब देखते हैं कि जहाँ पे बांध बनाया जा रहा है वहाँ पर अगर बहुत ही ज़्यादा जैव विविधता का नष्ट होता है तो वह भी इन बांधों के विरोध में आंदोलन करते हैं। अगला है हमारा लागत और लाभ के बंटवारे को लेकर। बहुत सी ऐसी बहुउद्देशीय नदी परियोजनाएं होती हैं जो कि सिर्फ एक राज्य अकेले ना बनाकर दो या दो से अधिक राज्य साथ में आकर उसे बनाती हैं। तो जब वे इसे बनाती हैं तो बनाने में बहुत ही खर्च पड़ता है। तो उस खर्च को लेकर जब राज्यों के बीच मतभेद होता है या फिर जब वो बांध बनता है तो बांध से होने वाले लाभ को लेकर उनके बीच में मतभेद होता है कि इसका जो लाभ है वो कौन सा राज्य कितना उपयोग करेगा। तो इस कारण से भी कई बार बहुउद्देशीय नदी परियोजना के विरोध में आंदोलन होते हैं। अब हम जानेंगे कृष्णा गोदावरी विवाद के बारे में। महाराष्ट्र सरकार द्वारा कोयना पर जल विद्युत परियोजना के लिए बांध का निर्माण किया जा रहा था, उसके लिए जल की दिशा में परिवर्तन करना था। तो उसे लेकर कर्नाटक और आंध्र प्रदेश की सरकार ने आपत्ति जताई। उन्होंने कहा कि जब वहाँ पर बांध बनेगा और जल की दिशा में परिवर्तन की जाएगी तो कर्नाटक और आंध्र प्रदेश में आने वाले जल की मात्रा में कमी होगी, जिससे कर्नाटक और आंध्र प्रदेश के किसानों को खेती करने के लिए जल की उपलब्धता कम होगी और उनके उद्योगों के लिए भी जल की कमी होगी। हमारा जो अगला टॉपिक है वह है वर्षा जल संग्रहण। वर्षा जल संग्रहण क्या है? तो वर्षा जल संग्रहण धरातल पर गिरने वाले वर्षा के बूंदों को जब संग्रहण कर लेते हैं या फिर संचित कर लेते हैं और उसका उपयोग करते हैं तो वह क्या कहलाता है? वर्षा जल संग्रहण। इसे आम भाषा में हम कह सकते हैं, जब वर्षा होती है तो वर्षा के पानी को बचाकर उसका दोबारा उपयोग करना ही वर्षा जल संग्रहण है। ठीक है बच्चों, तो जो वर्षा जल संग्रहण है यह हमारे भारत देश में अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग तरीके से किए जाते हैं। अगर हम बात करें पश्चिम बंगाल की, तो पश्चिम बंगाल में बाढ़ के क्षेत्रों में जल वाहिकाएँ बनाकर इसका उपयोग किया जाता है। जैसे कि पश्चिम बंगाल में अगर कहीं बाढ़ आता है तो उस क्षेत्र में छोटे से नालों जैसी आकृति बनाई जाती है और वह नाला उनके खेतों तक जाता है और उस नाले के थ्रू बाढ़ का पानी उनको खे, उनके खेतों में पहुंचता है और वहां पर उस वर्षा जल का उपयोग किया जाता है। फिर है शुष्क और अर्ध शुष्क क्षेत्रों में गड्ढे बनाकर। हमें पता है जो जल है वह उच्च तल से निम्न तल की ओर बहती है, मतलब कि ऊंचे स्थानों से वह ढलान की तरफ बहेगा। तो जब यहाँ पे गड्ढा किया जाता है और इधर से उच्च स्थान है, इधर से भी उच्च स्थान है, मतलब यहाँ की जो भूमि है और यहाँ की जो भूमि है वो ऊंची है कंपेयर टू दिस भूमि, मतलब कि यहाँ से जब पानी आएगा तो धीरे धीरे यहाँ पे जो गड्ढा बनाया हुआ है उस गड्ढे में आकर भर जाएगा। तो शुष्क और अर्ध शुष्क क्षेत्रों में इस प्रकार के गड्ढे बनाए जाते हैं और वहाँ पे वर्षा का जल भर जाता है और बाद में इस जल का उपयोग किया जाता है। अगर हम बात करें राजस्थान की, तो राजस्थान में वर्षा जल संग्रहण करना एक आम तरीका है। वहाँ पर लगभग हर घर में वर्षा के जल को संग्रहित किया जाता है, वहाँ पे वर्षा के जल को बचाया जाता है, क्योंकि हम जानते हैं जो राजस्थान है वो उन क्षेत्रों में आता है जहाँ पे वर्षा कम होती है, जहाँ पे वर्षा कम होती है और वहाँ पे जल की कमी होती है। तो वहाँ के जो निवासी हैं, जो लोग वहाँ रहते हैं, उन्हें वर्षा की कमी हमेशा महसूस होती है। तो वह वर्षा के महत्व को जानते हैं और यह वर्षा जल संग्रहण जो क्रिया है वह उन स्थानों में बहुत ज़्यादा की जाती है। लगभग हर घर में वहाँ पे वर्षा जल संग्रहण के काम किया जाता है। तो वहाँ पर जो वर्षा जल संग्रहण किया जाता है वह किस खास ढंग से किया जाता है, जिस क्रिया का नाम है टांका। जो टांका जो क्रिया है उसमें क्या होता है, उनके लगभग हर एक घरों में, जो राजस्थान में घर पाए जाते हैं, लगभग हर घरों में छत की जो छत की जो ढलाव है, यानी कि उसका ढलान है, वो इस तरह से बनाया जाता है कि जब वहाँ पे वर्षा हो तो वर्षा का पानी एकत्रित होकर एक पाइप के माध्यम से एक नीचे के कमरे में आ जाता है। ये जो कमरा होता है सो मुख्य रूप से उनका आंगन के नीचे बनाया जाता है और इन कमरों में वह पानी एकत्र करते हैं। परंतु जब पहली बार इन क्षेत्रों में वर्षा होती है तो वह इन क्षेत्रों में होने वाली वर्षा से पानी को, जब इन क्षेत्रों में पहली बार वर्षा हुई तो उस पानी से ये क्या करते हैं, ये पूरा टंका है इसे पूरा साफ करते हैं और उसके बाद से जब जो वर्षा होती है उन वर्षाओं के पानी को यहाँ पे एकत्रित किया जाता है। ये जो पानी एकत्रित होता है उसे यहाँ के निवासी वर्षा जल या पालन पानी कहते हैं।
कभी-कभी इन जो, जो कमरा बनाया गया है इस कमरे के बगल में और भी एक दो कमरे बनाए जाते हैं। ऐसा क्यों किया जाता है? तो ऐसा इसलिए किया जाता है क्योंकि जब यहाँ पे गर्मी, राजस्थान किस तरह का क्षेत्र है, तो राजस्थान वैसा क्षेत्र है जहाँ अधिक गर्मी बनती है, अधिक गर्मी पड़ती है। तो यहाँ पे हमारा पानी है इस कमरे में, तो इस कमरे के बगल में जो कमरा है वहाँ पे बहुत ही आरामदायक वातावरण बना रहे, वहाँ पे ठंडा अनुभव हो, तो वहाँ पे ठंडा अनुभव होता है, इसलिए यहाँ पे एक कमरा बनाया जाता है और गर्मी के दिनों पे यहाँ आराम भी किया जाता है। और हमने जाना कि यहाँ जो पानी एकत्रित किया गया है उसे हम वर्षा जल या फिर पालर पानी कहते हैं। राजस्थान में पानी की आपूर्ति के लिए इंदिरा नहर बनाई गई है। इंदिरा नहर जो बनाई गई है वह भारत की सबसे बड़ी नहरों में से एक है। ठीक है बच्चों, जिससे क्या हुआ, जिससे कि जो राजस्थान है उसके पश्चिमी क्षेत्रों में पानी की आपूर्ति चौबीसों घंटे होने लगी। वह जल वो अपनी खेती के लिए, पीने के लिए हर तरह से उपयोग करते हैं। पानी की जब उन्हें उपलब्धता होने लगी तो कई क्षेत्रों में क्या हुआ, ये जो टांका की प्रक्रिया है, मतलब कि वो लोग जो वर्षा जल संग्रहण करते हैं उसमें कुछ कमी भी देखी जाती है। ठीक है, अब हम बात करते हैं तमिलनाडु की। तो तमिलनाडु भारत एक ऐसा राज्य है जहाँ पर वर्षा जल संग्रहण करना का जो ढांचा है वह हर घर में होना चाहिए, इसे अनिवार्य कर दिया गया है वहाँ की गवर्नमेंट के थ्रू। इस तरीके से यह पूरा चैप्टर यहाँ पे समाप्त होता है। उम्मीद करता हूँ कि आप पे कुछ यहाँ पे समझ में आया होगा। अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करें।